Hey guys, welcome to Bitcoin Battalion YouTube channel, जहां हम क्रिप्टो blockchain टेक्नोलॉजी के बारे में चर्चा करते हैं। और आज हम बात करेंगे Algorand blockchain के बारे में। तो इस वीडियो में हम जानेंगे Algorand blockchain क्यों है, ये कैसे काम करता है, ये कौन-कौन प्रॉब्लम को सॉल्व करता है। ठीक है, जैसे कि हमको पता है कि Bitcoin blockchain और Ethereum blockchain में बहुत सारी लिमिटेशंस है, जैसे कि स्पीड। पहला स्पीड, Bitcoin blockchain सिर्फ और सिर्फ seven transaction per second, seven transaction per second process कर सकता है, और Ethereum blockchain fifteen transaction per second को प्रोसेस कर सकता है। इससे ज़्यादा ट्रांजैक्शन आप बिटकॉइन और Ethereum में नहीं भेज सकते। और फिर इश्यू आता है स्पीड के बाद जो है वो Scalability. Scalability मतलब अगर आप Bitcoin blockchain को यूज करते हो और बहुत सारे लोग Bitcoin blockchain में आ जाते हैं, या फिर Ethereum blockchain आप यूज कर रहे हो, बहुत सारे लोग Ethereum blockchain में आ जाते हैं, तो ये खुद को स्केल नहीं कर पाएगा, यानी इसकी जो ट्रांजैक्शन फी वो बढ़ जाएगी, इसकी जो स्पीड है वो घट जाएगी, इसकी जो सिक्योरिटी इशू भी आ सकते हैं। मतलब अभी आप देख सकते हो Ethereum अगर आप सेंड करोगे किसी को, अपने दोस्तों को सेंड करोगे तो उसमें गैस फी बहुत लगता है। इसी के, इसी को ही Scalability इशू बोलते हैं कि अगर कोई भी blockchain में बहुत सारे लोग आ जाते हैं तो वो blockchain उस हैवी पब्लिक को संभाल नहीं सकता, वो स्केल नहीं कर सकता। फिर आता है Scalability के बाद mining, mining problem. Mining problem क्या है? जैसे कि आपको पता है Bitcoin blockchain और Ethereum blockchain जो माइनिंग protocol फॉलो करते हैं वो होता है प्रूफ ऑफ वर्क। मतलब आप अगर माइनिंग करना चाहते हो बिटकॉइन को या फिर Ethereum को, आपको माइनर्स चाहिए जो कि कुछ नहीं एक कंप्यूटर्स हैं, उसका पावर ज़्यादा होना चाहिए। आप जो माइनिंग मशीन यूज करोगे उसका पावर अगर ज़्यादा नहीं तो आप अच्छे से माइनिंग नहीं कर सकते। तो आप प्रेडिक्ट कर सकते हो, अगर आपके पास पैसा है तो आप प्रेडिक्ट कर सकते हो कि अगर मैं इतना दाम की एक मशीन खरीदूंगा, इतनी दाम का एक माइनर खरीदूंगा तो मैं इतना बिटकॉइन माइन कर सकता हूं। तो इस वजह से बिटकॉइन माइनिंग जो है सेंट्रलाइज होता जा रहा है।
यानी कि जो लोग के पास पैसा है ज़्यादा, जो लोग के पास ज़्यादा माइनिंग पावर है, वो लोग ज़्यादा बिटकॉइन माइनिंग कर रहे हैं, प्रॉफिटेबली माइनिंग कर रहे हैं। जिनके पास ज़्यादा पावर नहीं है, ज़्यादा पैसा नहीं है, वो बिटकॉइन माइनिंग से बाहर निकलते जा रहे हैं। तो इस वजह से लॉन्ग टर्म में बहुत दिन के बाद ऐसा होगा जो पावरफुल माइनिंग फार्म है वो लोग ही माइनिंग को कंट्रोल करेंगे। तो इससे बिटकॉइन माइनिंग सेंट्रलाइज हो जाएगा, उन लोग के हाथ में सारा कंट्रोल रहेगा। वो लोग चाहे तो माइनिंग को बढ़ा सकते हैं, कमा सकते हैं, ट्रांजैक्शन को हेर फेर कर सकते हैं, कुछ भी कर सकते हैं। फिर आता है फीस। आपको जैसे मैंने बोला कि फ़ी scalability इशू की वजह से बढ़ता है, लेकिन अगर आप नॉर्मली यूज करोगे Bitcoin blockchain या फिर Ethereum blockchain को, उसमें भी आपको ज़्यादा फ़ी देना पड़ता है। वो डॉलर में हो या फिर दो डॉलर तीन डॉलर ऐसा फ़ी लगता है बिटकॉइन में और फिर Ethereum. अब चलते हैं Algorand blockchain के तरफ। Algorand blockchain की जो स्पीड है वो Ethereum blockchain और Bitcoin blockchain से बहुत ज़्यादा है। वो थाउजेंड पर ट्रांजैक्शन प्रोसेस कर सकता है। इसीलिए अगर आप किसी को Algorand सेंड करोगे तो सिर्फ वो फोर सेकेंड टाइम लेगा रिसीव्ड होने में। तो यानी कि अगर आप इसको कहीं डेली यूज़ करते हो, डेली पेमेंट के तरह यूज़ करते हो, तो आप तुरंत पेमेंट करके निकल सकते हो। फिर आता है scalability. Algorand blockchain को अगर आप कंपेयर करोगे Ethereum blockchain या फिर Bitcoin blockchain या फिर और किसी blockchain की तुलना में, यहाँ पे scalability ज़्यादा है। जितना लोग यहाँ पे जुड़ेंगे इसकी कोई scalability की इशू ही नहीं होगी। वो उतना ट्रांजैक्शन भी उसी स्पीड में उतना ट्रांजैक्शन प्रोसेस आराम से करेगी और इसमें कोई लोड नहीं आएगा, मतलब ये हैंग नहीं होगा। जैसे Ethereum हो जाता है, Ethereum में जब ज़्यादा ट्रांजैक्शन होता है तो Ethereum overload हो जाता है, लेकिन Algorand ऐसा नहीं होगा। फिर माइनिंग, माइनिंग क्या होता है Algorand में? माइनिंग protocol जो यूज करता है Algorand वो है pure proof of stake. Algorand जो proof of stake use करता है, इसी के वजह से Algorand blockchain बहुत बेनिफिट पाता है। तो हम proof of stake को चर्चा करने के लिए एक दूसरा और एक वीडियो बनाएंगे, लेकिन मैं आपको इसको ओवरऑल बता दूं कि proof of stake जो है वो सबको माइनिंग करने के लिए चांस देता है। अगर आपके पास वन Algorand है तब भी आप अपना माइनिंग शुरू कर सकते हो। सिर्फ आपको अपना Algorand को अपने वॉलेट में स्टोर करना है, ना कोई आपको बहुत बड़ा कॉन्फ़िगरेशन करना है या फिर बहुत बड़ा मशीन खरीदना है, ऐसा कुछ नहीं करना है। सिर्फ आपको एक मिनिमम एक Algorand अपने वॉलेट में रखना है जो आपको माइनिंग करने की चांस देगा, आपकी माइनिंग शुरू हो जाएगा। और फी तो Algorand में बहुत कम फी लगता है, जो है zero point zero zero five algo पर ट्रांजैक्शन। तो इससे क्या होगा कि अगर आप बिटकॉइन की तुलना में इसको देखोगे तो ये बहुत कम है, Ethereum की तुलना में भी बहुत कम है। और यहाँ पे scalability इशू नहीं है, तो इसी की वजह से आप जितने भी ट्रांजैक्शन करोगे, जितने लोग भी ट्रांजैक्शन करेंगे, उससे ट्रांजैक्शन फ़ी नहीं बढ़ेगा, ये ट्रांजैक्शन फ़ी इतना ही रहेगा। और Algorand blockchain की बहुत सारी खूबी है जिसको मैं एक ही वीडियो में एक्सप्लेन नहीं कर सकता। मैं दूसरे और वीडियो बनाऊंगा डिटेल्स में Algorand और उसकी जो अदर फीचर्स हैं उनको हम बारीकी से टेस्ट करेंगे, बारीकी से जांच करेंगे और उनके बारे में चर्चा करेंगे। हाँ, हम उसके बारे में टेस्ट करेंगे और देखेंगे कि या ये सच में काम करता है, इतना स्पीड में काम करता है, इतना स्केलेबल ही है, या फिर और कौन-कौन प्रॉब्लम ये सॉल्व कर रहा है, कैसे सॉल्व कर रहा है, उनके बारे में हम बाद में सेपरेट वीडियो बना के डिटेल्स में चर्चा करेंगे। तो आज के लिए बस इतना ही। और अगर आप इस वीडियो को पसंद करते हो और आप, आपको अच्छा लगा तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए और इस चैनल को सब्सक्राइब भी करिए और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना ना भूलें। Take care, good bye.